प्रश्न दो, निम्नलिखित का गुणनफल ज्ञात करें। तो प्रश्न दो का पहला, x प्लस चार गुना x प्लस नौ, तो x प्लस चार गुना x प्लस नौ, तो इसमें हम सूत्र लगाएंगे x प्लस ए गुना x प्लस बी, तो इसको हम लिख लेंगे बराबर x प्लस ए गुना x प्लस बी कॉमा जहाँ लिखेंगे जहाँ x बराबर, तो प्रश्न है x जोड़ चार गुना x जोड़ नौ, तो ये कौन से सूत्र पे लग रहा है, x जोड़ a गुना x जोड़ b। तो तो x बराबर तो x ठीक है, लेकिन a बराबर चार लिख देंगे, जहाँ a बराबर a बराबर चार कॉमा b बराबर नौ, ठीक है। तो ये सूत्र पे हम लगा देंगे, यानी a के जगह पे चार है, a बराबर चार मान लेंगे, लिख लेंगे, और b बराबर नौ। तो सूत्र क्या होता है, x जोड़ a गुना x जोड़ b बराबर, तो देखिए x जोड़ a गुना x जोड़ b बराबर एक्स स्क्वायर जोड़ a प्लस बी गुना x जोड़ ए बी। तो इसको लिखेंगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर जोड़ a प्लस बी गुना x जोड़ ए बी, ठीक है। तो x तो x ही है, तो बस लिख देंगे एक्स स्क्वायर जोड़ a जोड़ b, a बराबर है चार, b बराबर है नौ, ए बी, तो एक ए बराबर चार है तो ए के जगह पे चार गुना b बराबर है नौ, तो b के जगह पे नौ लिखेंगे। तो एक्स स्क्वायर जोड़ नौ चार तेरह, यानी नौ चार तेरह एक्स जोड़ नौ चौक छत्तीस, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक्स स्क्वायर जोड़ तेरह एक्स जोड़ छत्तीस। तो प्रश्न क्या दिया हुआ था, एक्स जोड़ चार गुना एक्स जोड़ नौ। तो इसको सूत्र के माध्यम से हल करेंगे, ठीक है। एक्स जोड़ ए गुना एक्स जोड़ बी बराबर होता है एक्स स्क्वायर जोड़ ए प्लस बी गुना एक्स जोड़ ए बी, जहाँ क्या था, ए बराबर चार, हम ए बराबर चार है और बी बराबर नौ है। तो एक्स देखिए, एक्स तो एक्स ही है, बस चार की जगह पे ए है और नौ की जगह पे बी है। तो सूत्र क्या होता है, एक्स स्क्वायर जोड़ ए प्लस बी गुना एक्स जोड़ ए बी। एक के जगह पे चार रखेंगे और बी के जगह पे नौ, तो एक्स स्क्वायर जोड़ चार जोड़ नौ गुना एक्स जोड़ चार गुना नौ, एक्स स्क्वायर जोड़ नौ चार तेरह यानी तेरह एक्स जोड़ नौ चौक छत्तीस। तो ये इसका उत्तर होगा, यानी एक्स जोड़ चार गुना एक्स जोड़ नौ बराबर कितना आ गया, एक्स स्क्वायर जोड़ तेरह एक्स जोड़ छत्तीस। तो सूत्र के माध्यम से आसानी से इसको निकाल सकते हैं, ऐसे गुना करना पड़ता, एक्स से पहले एक्स जोड़ नौ को, फिर चार से एक्स जोड़ नौ को, फिर जोड़ना पड़ता, तो भी कितना आता, इतना ही आता, ठीक है। तो इसको सूत्र के माध्यम से हम हल करेंगे। अब प्रश्न दो, एक्स जोड़ पंद्रह गुना एक्स जोड़ आठ, तो एक्स जोड़ पंद्रह गुना एक्स जोड़ आठ, तो इसको भी सूत्र लिख लेंगे, एक्स जोड़ ए गुना एक्स जोड़ बी, जहाँ क्या है, एक्स तो एक्स ही है, बस पंद्रह के जगह पे ए लिख दिए हैं, तो ए बराबर पंद्रह कोमा बी बराबर आठ। तो एक्स जोड़ ए गुना एक्स जोड़ बी के सूत्र पे हम बैठाएंगे इसको, जहाँ की ए बराबर पंद्रह है और बी बराबर आठ है, तो एक्स जोड़ ए गुना एक्स जोड़ बी बराबर क्या होता है, एक्स स्क्वायर जोड़ ए प्लस बी गुना एक्स जोड़ ए बी। एक्स स्क्वायर जोड़ ए के जगह पे क्या है पंद्रह, तो पंद्रह जोड़ बी के जगह पे है आठ गुना एक्स जोड़ ए बी, एक्स स्क्वायर जोड़ पंद्रह आठ तेईस एक्स, देखिए पंद्रह आठ कितना होता है तेईस है और एक से गुना हो रहा है तो एक्स भी साथ में लिख देंगे, जोड़ ए बी। तो ए के जगह पे है पंद्रह और बी के जगह पे आठ है तो ए बी यानी गुना में है तो ए के जगह पे पंद्रह बी के जगह पे आठ, एक्स स्क्वायर जोड़ पंद्रह आठ तेईस एक्स जोड़ पंद्रह आठ ही एक सौ बीस। इसका उत्तर हो गया एक्स स्क्वायर जोड़ तेईस एक्स जोड़ एक सौ बीस। ए बराबर पंद्रह लिख लेंगे और बी बराबर आठ, और सूत्र लिख करके इसको ए के जगह पे पंद्रह और बी के जगह पे आठ लिख करके आसानी से इसको हल कर देंगे। प्रश्न दो का तीसरा है बाई जोड़ नौ गुना बाई जोड़ आठ, तो बाई जोड़ नौ गुना बाई जोड़ आठ है तो इसको भी लिख लेंगे। ये कौन से सूत्र पे है, तो x जोड़ a गुना x जोड़ b, x जोड़ a गुना x जोड़ b के सूत्र पे है। तो लिखेंगे जहां x बराबर बाई कॉमा ए बराबर नौ और b बराबर आठ, ठीक है। तो इस सूत्र पे बैठा देंगे। तो किस तरह बैठाएंगे, x बराबर बाई लिख लेंगे, a बराबर नौ, b बराबर आठ। तो x बराबर बाई, a बराबर नौ और b बराबर आठ, यानी x बराबर बाई लिखेंगे, a बराबर नौ और b बराबर आठ। तो x जोड़ a गुना x जोड़ b, इसका सूत्र क्या होता है, तो इसका सूत्र होता है बराबर एक्स स्क्वायर जोड़ a जो a प्लस बी गुना x जोड़ ए बी। तो एक्स स्क्वायर, तो x के जगह पे क्या लिखना है, बाई, यानी बाई का स्क्वायर जोड़ ए प्लस बी, तो ए है क्या नौ, बी है आठ, तो नौ जोड़ आठ एक्स जोड़ ए है नौ, बी है आठ, तो बाई स्क्वायर जोड़ नौ आठ सत्रह, सत्रह एक्स जोड़ नौ आठ ही बहत्तर, तो x के जगह पे बाई लिखना है, ठीक है, क्योंकि x बराबर बाई है तो x के जगह पे बाई लिखेंगे और a के जगह पे नौ, b के जगह पे आठ, ठीक है, a के जगह पे नौ, b के जगह पे आठ, तो इसका उत्तर हो जाएगा बाई स्क्वायर जोड़ नौ आठ बहत्तर, बहत्तर गुना बाई यानी बहत्तर बाई जोड़ नौ आठ, तो कितना हो जाएगा देखिए बाई स्क्वायर जोड़ नौ आठ सत्रह, यहाँ पे जोड़ना है, ठीक है, यहाँ पे क्या करना है जोड़ना है, नौ आठ सत्रह बाई जोड़ नौ आठ ही बहत्तर, इसका उत्तर होगा बाई स्क्वायर प्लस सत्रह बाई प्लस बहत्तर। तो इस तरह सूत्र के माध्यम से हम आसानी से हल कर लेंगे। तो x प्लस ए गुना x प्लस बी बराबर होता है x square plus a plus b गुना x जोड़ ए बी, यानी x square plus a plus b गुना x प्लस ए बी। तो x प्लस ए यानी x प्लस ए, तो बाई प्लस नौ गुना बाई प्लस आठ है, तो x के जगह पे बाई और a के जगह पे नौ और b के जगह पे आठ रख के इसको हल कर लेना है।